किसी भी एग्ज़ाम को ज़ीरो से शुरू करना चाहते हो तो ये दस स्टेप फॉलो कर लेना। दुनिया के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, सबसे पहले आपके माइंड में डिफाइन होना चाहिए गोल कि आपको टीचिंग की तैयारी करनी है कि आपको यूपीएससी की तैयारी करनी है कि स्टेट पीसीएस की तैयारी करनी है। जब आपका गोल डिसाइड हो जाए, आपके पास आपके टेबल पे जहाँ आप पढ़ते हो सिलेबस की हार्ड कॉपी होनी चाहिए। साथ के साथ आपको पता होना चाहिए कौन से सब्जेक्ट मेरे एग्ज़ाम में आने वाले हैं, एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है। जैसे मैं एग्ज़ाम्पल लूँ यूपीएससी का कि उसमें प्री होता है, उसमें एमसीक्यूज़ आते हैं, उसमें ये ये सब्जेक्ट आते हैं, फिर मेंस एग्ज़ाम होता है, फिर इंटरव्यू होता है, सब कुछ सारी जानकारी कौन से महीने में होता है, इस तरह की सारी जानकारी आपको सेकंड स्टेप में ले लेनी है। थर्ड स्टेप में आपका स्टडी मटेरियल, लाइक कोई एनसीईआरटी की बुक है, कोई स्टैंडर्ड बुक है, वो सब कुछ आपको इकट्ठा कर लेनी है। लेकिन साथ के साथ आपको टॉपर की स्ट्रेटजी देखती रहनी है ताकि वो आपको एक क्लियरिटी मिल पाए कि आपको कौन सी बुक लेनी है। और एक चीज़ जो आपको बताना चाहती हूँ, जिस टाइम पे आप अपना स्टडी मटेरियल सर्च कर रहे होंगे उस टाइम पे आप ये मत सोचे कि मैं अभी पढ़ाई नहीं कर पाऊँगा, मेरे पास तो बुक नहीं है। उस टाइम पे आप स्ट्रेटजी वीडियो देख सकते हो। आप उस टाइम पे पी वाई क्यूज़ जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं उस एग्ज़ाम से रिलेटेड, ताको ताकि आपके माइंड में ना एक थोड़ा सा आइडिया हो जाए, उस पेपर की थोड़ा सा इमेज बननी शुरू हो जाए, वो आपको करना है। एक सब्जेक्ट के लिए एक स्टैंडर्ड सोर्स होना चाहिए। ऐसा कभी भी मत करना कि आपको जैसे कोई सब्जेक्ट पढ़ना है, लाइक मैं पॉलिटी का एग्जांपल लूँ तो आपने उसके लिए एम लक्ष्मीकांत का बुक भी ले लिया, आपने किसी कोचिंग का मटेरियल भी ले लिया, तो ट्रस्ट मी गाइज, अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ कि बहुत मुश्किल हो जाता है कवर करना। चीज़ें सेम ही रहती हैं लेकिन टाइम वेस्ट हो जाता है। इसलिए आपके पास एम लक्ष्मीकांत है उसको पढ़िए, वो नहीं है किसी कोचिंग का मटेरियल है तो आप उसको पढ़ सकते हैं, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, इंपॉर्टेंट चीज़ें सब में कवर होती हैं। एक सब्जेक्ट की एक बुक उसको ही बार बार पढ़ना है, ना कि एक सब्जेक्ट की एक से ज़्यादा बुक और उसको कम बारी पढ़ें, ऐसा नहीं करना है। अभी आपको नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, जब आपके पास आपका गोल हो, आपका सिलेबस हो, आपका स्टडी मटेरियल हो, अब आपको अपना स्टडी स्केड्यूल बनाना है। रिजिड नहीं बनाना है कि मैं तीन बजे उठूंगा, तीन बज के पाँच मिनट से पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगी, या फिर जितने बजे भी आप उठते हैं और फिर छः बजे ख़त्म हो जाएगा, फिर ऐसे हो जाएगा। ऐसा रिजिड आप तभी बना सकते हैं जब आप अकेले रहते हैं, या फिर अर्ली मॉर्निंग और लेट नाइट वाला रूटीन थोड़ा सा फिक्स कर सकते हैं। लेकिन जो भी हाउस वाइफ हैं, घर पे रहती हैं, तो वो कई बार गेस्ट आ जाते हैं तो उनके टाइम टेबल में अगर गेस्ट आ जाएँ तो उनको बड़ा अजीब सा लगता है कि ये तो मेरा पढ़ाई का टाइम था, इसमें गेस्ट आ गए। तो आपको ये रखना है टाइम टेबल कि मुझे दिन में दो से तीन घंटे या चार घंटे तो ज़रूर पढ़ने हैं, चाहे मैं सुबह जल्दी उठ के पढ़ूँ, चाहे मैं लेट नाइट पढ़ूँ, मुझे दिन में इतना घंटे अपने पेपर को, अपने एग्ज़ाम को देने ही हैं, चाहे मार्केट जाना हो, चाहे त्यौहार हो, कोई भी चीज़ हो। अगर मुझे एग्ज़ाम के लिए मैं सीरियस हूँ तो मैं इतना टाइम दिन के दो से तीन घंटे या चार घंटे तो उस एग्ज़ाम को मुझे देना ही देना है, चाहे मैं कभी भी दूँ। ठीक है, ये चीज़ मन में होनी चाहिए। इसलिए ज़्यादा रिजिड टाइम टेबल नहीं, टारगेट बेस्ड टाइम टेबल की मेरे ये टारगेट हैं, मुझे वो कंप्लीट करने हैं। एक और चीज़ मैं बता दूँ, जब आप टारगेट रखेंगे डेली के, वो टारगेट आपके रहेंगे भी, बैकलॉग भी रहेंगे, लेकिन घबराइएगा नहीं। बैकलॉग के लिए आपको कुछ दिन ऐसे रखने हैं जिस दिन आपको अपना सब कुछ भूल के अपनी पढ़ाई ज़्यादा करनी है, सोशल मीडिया सब कुछ हर चीज़ से दूर हो जाना है जिससे आप हो सकते हैं, और उसमें आप अपने बैकलॉग को क्लियर करना है, क्योंकि हर दिन आपको वही 24 घंटे मिलेंगे, 24 से 25 घंटा कभी नहीं होएगा, और बैकलॉग आपके इकट्ठे होंगे, 100% होंगे। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप जो टारगेट बनाओ डेली का डेली वो पूरा हो पाए। कभी आपका 70% कंप्लीट होगा तो कभी 60% होगा, और इतना हो जाए तो वो भी सही बात है। धीरे धीरे आप उसको कवर करते रहना, कुछ दिन महीने के ऐसे रखने हैं आपको। जो भी कई सालों बाद पढ़ाई शुरू कर रहे हैं, लाइक किसी की शादी हो जाती है, किसी को बेबी हो जाता है, तो स्टार्ट करें एक या दो घंटे से, ठीक है। टारगेट आपको धीरे धीरे आप बढ़ाइए, लेकिन स्टार्टिंग सबसे पहले तो आपको बैठना ही नहीं आता, आपकी सीटिंग हैबिट ही नहीं है कि आप एक जगह पे बैठ पाओ टिक के, तो पढ़ाई करना तो बहुत दूर की बात है। सबसे पहले तो प्लीज़ अपनी सीटिंग हैबिट बनाइए, अपना इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट लेके बैठिए, बैठने की हैबिट सबसे पहले बनाइए। उसके बाद एक से दो घंटे से शुरुआत करें, फिर जब आपको पढ़ते हुए दो एक हफ्ते हो जाएं, फिर वो तीन से चार घंटे पे, और फिर जितना आपके पास टाइम अवेलेबल है आप उतना टाइम दे सकते हैं। अगर किसी को दस घंटे बारह घंटे पढ़ना है तो प्लीज़ पोमोडोरो टेक्निक का यूज़ करें। उस टाइम पे ऐसा ना करें कि लगातार तीन घंटे पढ़ रहे हैं, बिल्कुल उठे ही नहीं अपनी चेयर से, तो आप फेडअप हो जाओगे, दिमाग ऐसा हो जाएगा कि बस अब सब कुछ दिमाग से निकल के बाहर आएगा, कुछ भी इंफॉर्मेशन गेन नहीं कर पाओगे। इसलिए लॉन्ग आवर की स्टडी करनी है तो 25 मिनट की स्टडी, 5 मिनट का ब्रेक, 25 मिनट की स्टडी, 5 मिनट का ब्रेक। ट्रस्ट मी, जब भी मैंने 12 घंटे पढ़ाई की है, मैंने इस चीज़ को अपनाया है और ये बहुत इफेक्टिव है। और आपको अपने खुद के नोट्स ज़रूर ज़रूर बनाने हैं, ठीक है। नोट्स के बिना आप रिवाइज नहीं कर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा।
स्टेप नंबर सिक्स की बात करते हैं, जो मेरे नज़रिए में सबसे इम्पोर्टेंट है। अगर आपने दिन का एक घंटा, दो घंटा पढ़ाई के लिए दिया तो प्लीज़ पंद्रह मिनट रिवीजन का डेली डेली आपको देना है, रेगुलर रिवाइज करना है। मान लो आप डेली के दो घंटे पढ़ पाते हो, आपके मन में ये आता है कि यार ऐसे तो मेरा सिलेबस ही पूरा नहीं होगा, मैं तो दो घंटे ही पढ़ाई करती हूँ, पहले मैं सिलेबस कंप्लीट कर लूँ, रिवाइज मैं बाद में करूँगी। तो देखो, जो आपने एक हफ्ते में दो दो घंटे करके चौदह घंटे जो दिए वो आपके बर्बाद हैं, क्योंकि आपको कुछ नहीं याद रहने वाला बिना बिना रिवीजन किए। इससे बेटर है कि डेली के पंद्रह मिनट रिवीजन को दो, ताकि आप जितना भी बचा हुआ एक घंटा पैंतालीस मिनट अपनी नई पढ़ाई को दोगे उसका कुछ फल आपको मिलेगा। नहीं तो सारा वेस्टेज ऑफ टाइम है अगर आप दो घंटे सिर्फ नया सिर्फ नया डेली पढ़ते जा रहे हो तो। प्लीज़ ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। पंद्रह मिनट रिवीजन के निकालिए, दो घंटे की डेली पढ़ाई करते हैं तो, आठ घंटे की पढ़ाई करते हैं तो दो घंटे का रिवीजन आपका डेली होना ही चाहिए। चाहे डेली रात को सोने से पहले कर लो, चाहे सुबह जल्दी उठ के सबसे पहले रिवाइज कर लो। मेरे लिए जो बेस्ट काम करता है, सुबह जल्दी उठ के रिवाइज करना बेस्ट काम करता है, उसके बाद मैं फिर नया पढ़ती हूँ। जब भी आप रिवाइज करेंगे तभी आपके शॉर्ट्स नोट बन के तैयार होंगे। अगर आपको ये होना कि एग्जाम से पहले तैयारी कैसे करूंगा, शॉर्ट नोट कैसे बनाऊं, तो एकदम से एक दो रीडिंग में शॉर्ट नोट नहीं बनेंगे। जब आप उस चीज़ की बार बार रिवाइज करोगे, उस चीज़ पे क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे, पीवाईक्यूज उसके देखोगे, आपको पता लगेगा क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर वो चीज़ के आप धीरे धीरे खुद से शॉर्ट नोट बनाओगे। और यकीन मानिएगा, शॉर्ट नोट बनाने हैं, नहीं बनाओगे तो एग्जाम टाइम पे रिवाइज कैसे करोगे, नहीं कर पाओगे। जब एक दिन में एक सब्जेक्ट रिवाइज करना है, एक दिन में चार पांच सब्जेक्ट एक साथ रिवाइज करने हैं एग्जाम से पहले, बिना खुद के शॉर्ट नोट बनाए रिवाइज नहीं कर पाओगे। जो पहले पढ़ाई करी है वो बर्बाद हो जाएगी। इसलिए अपने शॉर्ट नोट खुद के जरूर बनाने हैं। आपको मॉक टेस्ट भी देने हैं, एग्जाम से पहले देखना है कि आप कितने पानी में हो, कौन सा सब्जेक्ट वीक रह गया, कौन सा टॉपिक वीक रह गया, मॉक टेस्ट से पता लगेगा। कोई बुक है जिसमें क्वेश्चंस हैं, उससे मॉक टेस्ट लगा सकते हो, कोई कोचिंग के मॉक टेस्ट आप ज्वाइन कर सकते हो, और पीवाईक्यूज भी एज ए मॉक टेस्ट आप स्टार्टिंग में लगा सकते हो, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको उस एग्जाम का आइडिया होता है, एग्जामिनर का माइंडसेट क्या है, कैसे आपको एग्जाम के क्वेश्चन मिलने वाले हैं। कोई भी मॉक टेस्ट ना इस चीज़ को डिफाइन नहीं कर सकता जो कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को बार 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 करोगे, चाहे आप उसको पढ़ाई करते टाइम इंक्लूड करोगे, चाहे आप उसको as a mock test include करोगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको तीन से चार बारी तो कम से कम करने ही हैं हर सब्जेक्ट के, ठीक है। उसके बाद आपको करना है करंट अफेयर। करंट अफेयर अगर आपके एग्जाम का हिस्सा है तो आप उसको लास्ट मोमेंट के लिए नहीं छोड़ सकते, स्पेशली अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो, क्योंकि डेली और वीकली करने से जो पर्सपेक्टिव आपका निकल के आएगा, जो बनेगा चीज़ों के प्रति, वो एकदम से आप रटने से उस चीज़ को नहीं कर पाओगे। तो प्लीज़ डेली या वीकली बेसिस पे करंट अफेयर अपने सिलेबस का हिस्सा मान के, बल्कि वो होता है सिलेबस का हिस्सा, लेकिन हम उसको मानते नहीं हैं, हम करंट अफेयर को अलग चीज़ मानते हैं, बल्कि करंट अफेयर आपको डेली करना है, अपने डाउट क्लियर करते रहने हैं। जब भी फ्री टाइम मिले, कोई स्ट्रेटजी वीडियो है, टॉपर की वीडियो है, उसको वॉच लेटर प्लेलिस्ट में डालते रहो। अगर आपको, अगर आप फ़ोन से पढ़ रहे हो, कोई स्ट्रेटजी वीडियो आपके सामने आई, उसको उस टाइम मत देखो, उस टाइम आपका सेल्फ स्टडी का टाइम है, उस टाइम आपका माइंड सेल्फ स्टडी के लिए तैयार है। जब आप थक जाओ, अपनी पढ़ाई से आपको ब्रेक लेना हो, आंखें बंद करो, जो आपने वॉच लेटर प्लेलिस्ट में किसी टॉपर की स्ट्रेटजी वीडियो देखी है, डाली है वॉच लेटर प्लेलिस्ट में, उसको आप दोबारा देख सकते हो, या पहली बार देख रहे हो तो उसको देखो, उससे उससे आपके डाउट क्लियर होंगे। और हेल्थ मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट, इसका ध्यान तो जरूर रखना है, इसके बिना कुछ नहीं हो सकता। एंग्जाइटी से, डिप्रेशन में जाने से कुछ नहीं होता है। किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इस डिप्रेशन में मत रहो कि तैयारी तो कर रहा हूँ, पता नहीं क्लियर होगा या नहीं होगा। तो प्लीज़ आप अपना हंड्रेड परसेंट दें, बाकी सब ईश्वर पे छोड़ दें। अपनी हेल्थ का, स्पेशली मेंटल हेल्थ का ध्यान रखें। फिजिकल हेल्थ के लिए अच्छा खाना खाएं, हेल्दी खाना खाएं और वॉक करें। 10 से 15 मिनट खुद की हेल्थ के लिए डेली निकालने हैं, ज़्यादा नहीं, 10 से 15 मिनट तो निकाल ही सकते हैं। एडिशनल टिप है जो मैंने खुद अपनी पढ़ाई कर करके ये सीखा है कि वन डे वन सब्जेक्ट। अगर आपको लगता है आप बोर हो जाओगे एक सब्जेक्ट से तो आप दो सब्जेक्ट ले सकते हो, लेकिन प्लीज़ दो से ज़्यादा सब्जेक्ट एक दिन में मत पढ़िएगा, किसी भी चीज़ को रिटेन नहीं कर पाओगे। आप एक दिन में एक सब्जेक्ट करोगे ना, आपको उसमें कॉन्फिडेंस आने लगेगा। जब आप एक सब्जेक्ट को तीन से चार घंटे, पाँच से छः घंटे दोगे तो आपको सही में लगेगा कि यार ये सब्जेक्ट तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। चाहे वो आप उसमें जीरो हो, किसी को मैथ से डर लगता है, किसी को इंग्लिश से डर लगता है, अरे उसको दिन के चार पाँच घंटे, छः सात घंटे दो तो सही लगातार दो तीन दिन, आपको वो सब्जेक्ट से डर नहीं लगेगा, डर भाग जाएगा। एक और चीज़ अपन करिए, रिवाइज कर रहे हैं बार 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 नहीं। जब पहली बार पढ़ोगे, पेंसिल पेपर जो भी आपके पास है उसको लाइन वाइज ऐसे लगाते हुए करोगे। जब रिवाइज करोगे बुक को अपने बंद कर दोगे, ब्लैंक पेपर लोगे, जो आपने पढ़ा है उसको रिकॉल करोगे। रिकॉल मेथड अपनाना है रिवीजन के लिए, बुक ओपन करने वाला मेथड नहीं अपना, क्योंकि बुक को ओपन करे करे रिवाइज करोगे कभी आपको पता ही नहीं लगेगा कि कौन सी चीज़ आप भूलते हो, कौन सी चीज़ आपको याद रहती है, कौन सी चीज़ नोट्स में डालनी है, कौन सी चीज़ आपको याद रहती है तो उसको नोट्स में डालने का कोई मतलब नहीं है। तो इसलिए प्लीज़ रिकॉल मेथड अपनाना है रिवीजन के लिए और बुक बंद करके आपको करना है रिवाइज।